हाय फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे चना मेथी आचार, वो भी बिल्कुल ट्रेडिशनल स्टाइल बनाएंगे और ये एकदम हेल्दी वाला आचार है जो आप सब्जी और पराठे के साथ खा सकते हो। तो इसे हम कैसे बनाएंगे वो देखते हैं आगे इस वीडियो में। यहाँ पे सबसे पहले मैंने मेथी दाना और काला चना आता है वो लिया है। मेथी यहाँ और चने हैं यहाँ पे सौ ग्राम है।
पचास ग्राम है।
इस तरह से मेज़रिंग कप आते हैं, इससे नाप से भी आप ले सकते हो। तो चना आधा कप है और मेथी दाना वन फोर्थ कप है। तो आप इस तरह से मेज़रिंग कप के थ्रू भी ले सकते हो। तो अच्छी तरह से मैंने इसे साफ़ कर दिया है। उसके बाद इसे पानी की मदद से हम धो लेंगे, तो जो अंदर कुछ भी कचरा कुछ भी हो तो वो निकल जाएगा। तो अच्छी तरह से पानी से दो तीन बार धो लीजिए। साफ़ पानी से धोने के बाद इसमें हम पानी डालेंगे क्योंकि हमें इसे भिगोए रखना है। तो जितनी क्वांटिटी में हमने चना और मेथी लिया है उससे यहाँ पे हम डबल पानी डालेंगे और इसे हम सात से आठ घंटे के लिए छोड़ देंगे। तो जो पानी है वो चना और मेथी एब्जॉर्ब कर लेगा और थोड़े से ये सॉफ्ट हो जाएंगे, मेथी थोड़ी फूल जाएगी क्योंकि हमें इसे पकाना नहीं है तो इसके लिए हम इसे भिगोएंगे। तो आप सात से आठ घंटे के लिए इसे छोड़ दें। दूसरी तरफ यहाँ पे मैंने एक कच्चा मैंगो लिया है। ये जो मैंगो है वो स्पेशल अचार के लिए है। तो ये करीबन तीन सौ ग्राम है। तो इसका डंठल निकाल के इसके छिलके निकाल देंगे और इसे छोटे छोटे टुकड़े में कट कर लेंगे। आपको इस अचार में मैंगो डालना हो तो आप डाल सकते हो, वरना इसे स्किप भी कर सकते हो, लेकिन इसकी वजह से अचार का टेस्ट थोड़ा दुगना हो जाएगा। तो आप देख सकते हो इस तरह से मैंने छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया है। उसके बाद इस सारे आम को मैं एक बाउल में ट्रांसफ़र कर दूंगी और इसमें थोड़ा सा हल्दी और नमक डाल के इसे मिक्स कर लूँगी। तो यहाँ पे आपको नमक है वो डेढ़ बड़े चम्मच लेना है और जो हल्दी है एक बड़े चम्मच यहाँ पे डालनी है। मिक्स कर दीजिए अच्छी तरह से। तो इससे क्या होगा कि जो आम है हमारे वो थोड़े से नरम हो जाएंगे और जो हल्दी है उसकी वजह से आम में कलर भी आएगा। तो हमें इस आम को भी सात से आठ घंटे के लिए छोड़ देना है, तो आम थोड़े से सॉफ्ट हो जाएंगे। पाँच घंटे के बाद आप देख सकते हो कि चना भी फूल चुका है और जो मेथी दाना है वो भी फूल चुका है। तो इसे हम फिर से साफ़ पानी की मदद से दो तीन बार धो लेंगे।
दूसरी तरफ जो आम थे हमारे वो भी नरम हो गए हैं, तो उसके अंदर जो नमक और हल्दी का पानी निकला है उसे हम छान लेंगे और आम को अलग कर देंगे। देख सकते हो कि आम ने हल्दी का कितना अच्छा कलर पकड़ा है और जो आम है थोड़े से नरम हो गए हैं। ये हल्दी वाला जो बाउल था उसके अंदर हम चना और भिगोए हुए जो मेथी दाने थे वो डाल देंगे और हल्दी नमक वाला जो पानी था इसमें डाल देंगे। फिर से इसे मिक्स करेंगे और इसे भी हम छः से सात घंटे के लिए छोड़ देंगे। तो क्या होगा, चना और मेथी हल्दी और नमक वाला आम का जो खट्टा पानी है वो एब्सॉर्ब कर लेगा, तो इसका टेस्ट बहुत अच्छा आएगा इस अचार में। उसके बाद जो मैंगो थे उसे हमने एक कॉटन के कपड़े के ऊपर फैला दिए हैं, क्योंकि हमें इसे सुखाना है और हमें इसे धूप में नहीं सुखाना है। तो आप रूम पर ही ऐसे तरह छोड़ दीजिए तो ये हवा की मदद से सूख जाएगा। दूसरी तरफ जो हल्दी नमक वाले चने और मेथी दाना थे उसको भी हम इस तरह से कॉटन के कपड़े ऊपर फैला देंगे और इसे भी हम सूखने देंगे। जो आम और चना मेथी दाना है सब अच्छी तरह से सूख जाना चाहिए, उसमें थोड़ा सा भी मॉइस्चर ना रहे, इस तरह से हमें इसे सुखाना है। तो अच्छी तरह से वो सूख चुके हैं। तो उसके बाद हम तड़का लगाएंगे। तड़का लगाने के लिए यहाँ पे मैंने दो सौ पचास एम एल जो मूंगफली का तेल आता है, पीनट ऑयल, वो लिया है और इसे एकदम अच्छी तरह से गर्म करना है और गर्म हो जाए उसके बाद हम इसे नीचे उतार लेंगे और इसमें थोड़े से हमने हींग डाली है। उसके बाद हम इस तेल को थोड़ा ठंडा होने देंगे। ठंडा यानी बहुत ज़्यादा ठंडा नहीं करना है। हम इस पैन को टच करें तो हमें थोड़ा ये गर्म लगे उस तरह का ही हमें ठंडा करना है। उसके बाद इसे हमने बाउल में ट्रांसफ़र कर दिया है और जो अब मसाले हैं वो हम इसमें ऐड करेंगे। सबसे पहले यहाँ पे मैंने पचास ग्राम यानी कि एक चौथाई कप जो मस्टर्ड सीड्स आते हैं यानी कि राई कुरिया आते हैं वो डाले हैं। आधा कप यानी कि सौ ग्राम यहाँ पे धनिया कुरिया डाला है और उसके बाद एक चौथाई कप यहाँ पे मैंने रेड काश्मीरी चिल्ली पाउडर आता है वो डाला है। ये बहुत तीखा नहीं आता है पर इसका कलर अच्छा आता है अचार में। इसके बाद इसे मिक्स करेंगे और जो मेथी दाना और चना था वो इसमें डालेंगे। जो हमारे आम सूख चुके थे वो डाल देंगे और उसके ऊपर हम यहाँ पे नमक डालेंगे। तो यहाँ पे आधी बड़ी चम्मच मैंने नमक डाला है। अच्छी तरह से इसे मिक्स कर देंगे। तो चना मेथी अचार हमारा तैयार हो चुका है। तो अब इसे इस बाउल में ही रहने देंगे दो दिन के लिए और आप इस दो दिन में इसे दिन में दो तीन बार मिक्स करते रहना, तो मसाले ऊपर नीचे होएंगे तो अचार में सेट हो जाएंगे। दो दिन के बाद आप इसे कांच के बर्नी में भर दीजिए, आपको प्लास्टिक के बर्नी में इसे स्टोर नहीं करना है।
ये अचार छः सात दिन के बाद खाने के लिए बिल्कुल रेडी हो जाएगा और जैसे जैसे ये पुराना होएगा उसका टेस्ट और भी ज़्यादा अच्छा बनेगा। अगर ये वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया तो इसे लाइक कर देना, मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर देना, इस वीडियो को शेयर कर देना। और अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।